नमस्कार, कक्षा आठ, एक्सरसाइज तीन पॉइंट एक, प्रश्न छः का ए भाग हम कर रहे हैं। निम्न आकृतियों में x ज्ञात कीजिए। X क्या है? कोण का माप ज्ञात कीजिए, जहां पर भी x है। देखिए ये हमारे पास ये एक चतुर्भुज है, इसमें यह कोण है 50 डिग्री, यह है 130 डिग्री, यह है 120 डिग्री और यह है x। तो हमें x निकालना है। देखिए चतुर्भुज के चार कोणों का योग, चतुर्भुज है ये, इसके चार कोण हैं, एक, दो, तीन और चार। चतुर्भुज के चारों कोणों का योग कितना होता है? 360 डिग्री। चतुर्भुज के चार कोणों का योग यह होता है 360 डिग्री। इसका मतलब 50 plus 130 degree plus 120 degree plus x बराबर होगा 360 डिग्री के। तो देखिए 50 में 130 प्लस कर दो होता है 180, 180 में 20 प्लस कर दिए 200, 200 में 100 प्लस कर दिया 300। समझ आया बेटा? 50 में 130 प्लस किया तो 180, 180 में 120 प्लस किया तो वो बन गया 300। ये 300 जो है ये यहाँ तो x के साथ प्लस हो रहा है, उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा? माइनस हो जाएगा। आशा करता हूँ ये समझ आया होगा 300 कैसे आया, इन तीनों कोनों को जोड़ के आया और ये x के साथ प्लस हो रहा था, बराबर के उधर गया तो माइनस हो गया। यहाँ से x किसके बराबर आ गया? 360 में से 300 माइनस कर दो, 60 डिग्री। यही हमारा उत्तर है। हमें x का माप निकालना था, वो हमने निकाल दिया है। x का माप आया है 60 डिग्री। ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ यह भाग आपको अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्न के बाकी भाग देखने के लिए मेरे बाकी वीडियोस देखिएगा।